इंद्रदेव, भेरव के क्रोध के नहीं, अपितों उनके सयम और पुद्धी के परिक्षा है। अब देखना ये है कि भेरव युक्ति क्या लगाते हैं। क्या आप में से कोई असूर मेगा सूर के विरुद मेरी साहेता कर सकता है। मेरे एक मात्र पुत्र के नेत्र असूर मेगा सूर में माता की भक्ति के कारण छील निये हैं। क्या आप में से कोई अपने नेत्र मुझे दान में दे सकता है। क्या आप मेरी साहिता करेंगे। मैं तुम्हारे माता भक्त पुत्र के नेत्र अवश्य बनूँगा। प्रंतु एक बार पुने सोच लो। माता की भक्ति के कारण वो तुम्हारे नेत्रों को पुने महा दंड दे सकता है। क्योंकि मेगा सूर के राज में हर अप्राप्त का दंड नेत्रों को सहना पड़ता है। माता के लिए ये नेत्र कोई भी दंड सह सकते हैं। बार बार सह सकते हैं। ले चलो। इतने बड़े माता भक्त ये रिशी के नेत्र ही हो सकते हैं। और किसी के नहीं। रेशी बार। रेशी बार। रुमजब है रोव। रिशी के नेत्र कभी वापिस नहीं आ सकते। माता का भक्त रिशी और उसकी पुत्री मेरे शत्रु है। मुझे वो नेत्र वापिस दे दो। हाँ! बार। रिश्य बार। झाल झाल